लेप्टॉप के साथ मेरी बिल्ली द्वारा किया गया संकरन प्रयास एक पुरानी एस्पायर वन नेटबुक विफल रही अमोनिया में सम्रिध कावनिक तरल पदार जिसने यूएस्बी पोर्ट के माध्यम से आंतरिक इलेक्ट्रोनिक खटकों पर आक्रमन किया कुछ धातू घटकों को खराब कर दिया चैनल नमबर 666 के साथ नोटबुक की कई विशेश्टाओं को बाहर करना और सब कुछ लगाना बिल्ली के मूत्र से बना इसलिए मुझे ऑफसाइट से छुटकारा पाने के लिए नोटबुक को पूरी तरह से अलग करना पड़ा और बिल्ली के संपर्कों को फिर से सक्रिय करें लेकिन जल्दबादी में मैं लाउट स्पीकरों को फिर से जोड़ना भूल गया इसलिए इसे फिर से अलग करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाने का अफसर लिया जो सिध्धान्त रूट में किसी भी नोटबुक को अलग करने के लिए एक सामान्य प्रक्रिया का प्रतिनिधित्म कर सकता है शायद मरम्मत या हार्ट्वेर अब्रेड के लिए राम व्रिद्धी, मास मेमरी का प्रतिस्थापन, वाइफाई मॉड्यूल के प्रतिस्थापन आदी, प्रशन में नेटबुक बहुत कम खपत और कॉंपेक्ट होने के कारण, मैं इससे नेक्स्टे क्लाउड होम क्लाउड के लिए एक छोटे फोकलिफ्ट के रूप में उप्योग करता हूँ जैसा की पिछले वीडियो में दिखाया गया है, उपर दाई और दिये गए लिंक के साथ एनोटेशन देखें फीट पर लगे शिकंजे की पहचान करने और उन्हें हटाने के बाद, मैं केवल तीन स्टॉप पर अभिने करके कीबोर को हटा देता हूँ और के चुखाने के बाद कनेक्टर से फ्लेट केबल को खोलना मैं कीबोर के नीचे की स्टॉप का पता लगाता हूँ और उन्हें हटा देता हूँ मैंने केच उठाने के बाद, टेच पैर कनेक्टर से फ्लेट केबल को हटा दिया मैं शरीर के दो हिस्सों को अलग करता हूँ मैं और्डियो कनेक्टर और यूएसबी पोर्ट के साथ कार्ड को हटा देता हूँ वाइफाई मॉड्यूल पर एंटीना कनेक्टर्स को पूर्वबत करें मैं वाइफाई कार्ड निकालता हूँ मैं मदबूर्ट से फ्लेट डिस्प्ली कनेक्टर को दिस्प्नेक्ट करता हूँ मैं मदबूर्ट निकालता हूँ यहां आंतरिक स्प्पीकर का कनेक्ट है जिसे मैं मदबूर्ट से कनेक्ट करना भूल गया था मैंने शरीर से डिस्प्ली टिका हटा दिया और उन्हें छोड़ दिया मैं आंतरिक लाउट स्पीकर हटा देता हूँ स्मून्टो एल हार्थ डिस्क यहां आमोनिया की कारण होने वाले ओक्सी करन का प्रभाब है जो एल्यूमिनियूम को छेदने में काम्याब रहा हार्थ ड्राइब सुनक शात्मक जैकेट मैं कुंडी जारी करने के बाद रैम मेमरी बेंट निकालता हूँ मैं वायोस बफर बैटरी निकालता हूँ पहले बिल्ली के शरीर के तरल पदार्थ से होने वाले नुकसान को दूर करने के लिए अमोनिया युक्त मैंने सभी संपरकों और इलेक्ट्रोनिक भागों को साफ किया एक इलेक्ट्रिक रियक्टिवेटिंग स्मितो एक पुराना तूथबरश और शोशक कागस के साथ दिस सेथ के लिए समाल चरनों का पालन करते हुए सब कुछ फिर से इकठा करें लेकिन उल्टे क्रम में गलती करने से बचने के लिए डिस सेथलर के दौरान स्फ्रू और घटकों को सूची बद करने की हमेशा सलाह दी जाती है जिस तरह से आप पसंद करते हैं ताकि पुनल सयोजन के दौरान गलती न करें और ओपरेशन को गती दे मैंने बस उन्हें टेबल पर छोटे समुहों में विभाजिल कर दिया यदि हार्टवेर अफग्रेड करके नोटबुक के प्रदर्शन में सुधार करने का इरादा है जाहिर है कि पुराने घटकों को नए के साथ बदलना और असेंबली के साथ आगे बढ़ना आवश्यक होगा करने में आगे आगे हारागर में कर दोड़ना प्रेड बढ़ना आगे आगे साथ बढ़ना आगे बढ़ना आगे अगे झाल झाल आप तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मैं लोगों, जानवरों और चीजों को होने वाली किसी भी शती के लिए किसी भी जिम्मेदारी से इंकार करता हूँ प्रक्रिया का पालन करने के इच्छत लोगों के लिए जो केवल मनोरंजन के उद्देश्य से है मुझे उम्मीद है कि मैं आपकी मदद कर रहा हूँ और सुख़द मनोरंजन कर रहा हूँ अगर आपने अभी तक कमेंट नहीं किया है तो शेर करें, लाइक करें, सुपर ठेंक्स ने और चैनल को सब्सक्राइब करें मैं पावर कॉर्ड में प्लग करता हूँ और नेट बुक तक पहुचने का प्रयास करता हूँ लाइक्स डेविन ओपरेटिंग सिस्कम सपलता पूर्वक लोड़ दो गया और सभी परिधिये पूरी तरह से काम करते प्रतीत होते हैं जबकि बिल्ली को प्याद भरी देख भाल के लिए सौपा गया है वियल टाइम खैनाल 31 पर गट्टी इंडेमोनीटी के बिल्ली विशेश अगय द्वारा सहायता का शुक्रिया नमस्ते